नमस्कार, स्वागत है आपका प्राइम टीवी पर श्वेता के साथ में। आप देख रहे हैं प्रोग्राम Health Mantra. इस बार भी हम एक नए टॉपिक को लेके हाजिर हो चुके हैं। आप जानते हैं कि हर बार हम लोग एक नया टॉपिक लेकर Health Mantra में शामिल होते हैं। ऐसे ही आज का हमारा टॉपिक है पायरिया, जिसके लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है डॉक्टर वीरेंद्र कुमार जैसल, जो कि एक डेंटिस्ट हैं पारस हॉस्पिटल से। तो आज उनसे जानेंगे पायरिया के बारे में कि क्या दिक्कतें होती हैं दांतों में, किस तरीके से हम उसका सही माप करके उसका सही टाइम पे इलाज करवा सकते हैं। तो आइए सीधे बात करते हैं डॉक्टर वीरेंद्र कुमार जैसल जी से। सर, आपका हमारे Health Mantra शो में बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सर, हम लोग हर बार अपने Health Mantra शो में एक ऐसा टॉपिक लेते हैं जिसके बारे में लोगों को थोड़ी जानकारी तो होती है लेकिन पूरी तरीके से अवेयर नहीं होते हैं, उसके इनिशियल्स उनको पता नहीं होते हैं। तो ऐसे ही हम हर बार एक नया टॉपिक लेते हैं। तो आज हम पायरिया से आपसे जानना चाहेंगे कि आखिर जो पायरिया जो डिजीज़ होती है दांतों में, तो वो किस तरीके से होती है। सबसे पहले तो आप उसको ब्रीफ करिए कि पायरिया के बारे में थोड़ा सा डिफाइन करिए कि आखिर पायरिया होता क्या है।
बहुत बढ़िया प्रश्न किया आपने मैडम। पायरिया जो है ये हमारे मसूड़ों की बहुत ही गंभीर समस्या होती है, जिसमें से कि मसूड़ों से ब्लड आना, पस आना, मुंह से बदबू आना, ये सारे लक्षण इसके होते हैं। पायरिया होता क्यों है? जब हमारी ओरल हाइजीन बहुत पुअर होती है तो पायरिया होता है। जैसे कि हम लोगों ने कुछ खाया पिया, स्टिकी फूड, वो दांतों में जाके चिपक गया, जहाँ पे कि बैक्टीरियल कॉलोनी डेवलप हो जाती है, जिसकी वजह से मुंह में बदबू आना, ये सारी गंभीर समस्याएं उत्पन्न होती हैं।
अच्छा डॉक्टर, आपने वैसे पायरिया के बारे में भी हमें बता दिया, उसके कारण भी बता दिए हैं, लक्षण भी बता दिए हैं, लेकिन आप ये बताइए कि किस तरीके से हम उन लक्षणों को जज करें, मतलब क्योंकि जो भी लक्षण है उसमें हम किस तरीके से जज करें कि ये लक्षण पायरिया के ही हैं।
सर्वप्रथम हमें ये देखना है कि ड्यूरिंग ब्रशिंग, जब हम ब्रश करते हैं तो हमारे मुंह से अगर ब्लड आता है, मसूड़ों से ब्लड रिसता है, तो ये पायरिया का लक्षण होता है, जो कि बहुत ही कॉमन सा होता है। दूसरा, दूसरे लक्षण में मुंह से बदबू आना, फाउल ऑर्डर आता है, जिससे हम ये समझ सकते हैं कि हमें पायरिया लग चुका है या हो चुका है।
तो ये दो मेन काज है। लास्ट में अगर ये डिजीज़ बहुत ही क्रॉनिक स्टेज पे पहुंच जाती है, उससे हमारे दांत जो है वो लूज हो जाते हैं, ढीले हो जाते हैं, क्योंकि पायरिया जो है अल्टीमेटली ये बोन का डिस्ट्रक्शन करता है, जो हमारे जॉ बोन होते हैं मैडम, उसको वो जाके नुकसान पहुंचाता है, जिससे कि दांत हमारे लूज पड़ जाते हैं, ढीले हो जाते
अच्छा, आपने अभी बोला कि जैसे पायरिया का जो सिम्टम आपने बताया, वो सिम्टम में ये है कि दांतों मुंह से ब्लड, दांतों से ब्लड आने लगता है। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि गलत ब्रशिंग की वजह से वो ब्रश ब्लडिंग ब्लीड होने लगता है, गलत ब्रशिंग की वजह से भी होता है। तो कभी ब्लीडिंग हो रही है, कभी नहीं हो रही है, तो क्या वो भी पायरिया का लक्षण है या ऐसे ही नॉर्मल ब्रश गलत करने की वजह से हुआ है?
हैं। नहीं, बहुत ही अच्छा आपने प्रश्न पूछा है। एक होता है कि ड्यूरिंग ब्रशिंग अगर हम कहीं ब्रश से इंजरी हो जाती है तो वो ब्लड अलग होता है, लेकिन अगर हमारे मुंह में पायरिया लगा हुआ है, मसूड़ों में पायरिया के लक्षण हैं, तो उसमें स्वॉलन गम होता है, रेड और पफी गम होगा, मसूड़े हमारे कहीं न कहीं से सूजा होगा, उसमें सूजन होगी मसूड़ों में। जी, ये एक क्राइटेरिया होता है कि हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि नॉर्मल जिंजाइवा है या हमारा जो जिंजाइवा है वो इन्फ्लेम्ड है, इन्फ्लामेशन होगा, रेडनेस होगी वहाँ पे, जिस वजह से जो है ये ब्लीडिंग डिस्चार्ज होगा।
अच्छा डॉक्टर, ये है कि जैसे पायरिया का पता लगाने के लिए, जैसे क्योंकि और भी कई डिजीजेस जो होती हैं उनका पता लगाने के लिए कुछ पर्टिकुलर टेस्ट किए जाते हैं, क्या पायरिया का पता करने के लिए भी क्या कोई पर्टिकुलर टेस्ट किए जाते हैं?
जी जी मैम, बिल्कुल। पायरिया का हम पता करने के लिए एंजाइमेटिक टेस्ट होता है, जिसमें एम एम पी एट एंजाइम को हम डायग्नोस करते हैं, ठीक है। और दूसरा होता है माइक्रोबियल टेस्ट, जो बैक्टीरिया पायरिया को कॉज करता है, हम पेशेंट के माउथ से उसको स्वैब लेके उसको हम पैथोलॉजी में भेजते हैं और पता लगा लेते हैं कि इसको पायरिया हुआ हुआ है, ठीक। तीसरा होता है हमारा पेरियोडोंटल इंडेक्स। पेरियोडोंटल इंडेक्स को हम मेज़र करके भी ये पता लगा सकते हैं कि जो पायरिया है हमारा वो किस कंडीशन पे है या कितना घातक है। इन तीन टेस्ट से हम पता कर लेते हैं कि वाकई में पेशेंट के अंदर क्या क्या प्रॉब्लम।
तो सर, अभी हम लोग जैसे आप टेस्ट की बात कर रहे थे, आपने कई सारे टेस्ट बताए थे, क्या उसमें कुछ खास ध्यान देने योग्य बातें होती हैं उन पेशेंट्स के लिए जो डायबिटिक होते हैं या किडनी पेशेंट होते हैं या हार्ट पेशेंट होते हैं, उनको क्या कुछ विशेष ध्यान देना पड़ता है उन टेस्ट के लिए?
हाँ बिल्कुल, आ, कुछ मेडिसिन्स ऐसी हैं कि जो हमें जो है स्टॉप करना पड़ता है बिफोर टेस्ट, ठीक है। लेकिन इसमें कहने का मतलब ये है कि कोई सर्जिकल प्रोसेस टेस्ट का नहीं है, तो नॉर्मली हम पेशेंट को बोल सकते हैं कि तुम अपनी मेडिसिन सुबह खा के आना और अपना टेस्ट करा लेना, तो बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता है इन मेडिसिन्स का। हाँ, ये हो सकता है कि पायरिया के कारण हमें हार्ट डिजीज़, किडनी डिजीज़, ये सब लक्षण उत्पन्न हो सकते हैं।
जी।
अच्छा, क्योंकि कई बार ऐसे डॉक्टर्स को सुना है, देखा है, क्योंकि कुछ बहुत ज़्यादा क्रिटिकल होते हैं, डायबिटिक और हार्ट पेशेंट बहुत ज़्यादा क्रिटिकल होते हैं, क्योंकि आप उसका जब दांत का जब ट्रीटमेंट कराने जाते हैं उस टाइम पीरियड के लिए, कुछ टाइम पीरियड के लिए वो मेडिसिन रोक देते हैं, मेडिसिन बंद कर दी जाती है कि ऐसा ना करिएगा, ये चीज़ ना खा के आइएगा, तो वो क्यों किया जाता है? और कुछ पेशेंट ऐसे हैं कि वो मेडिसिन अगर नहीं खाएं तो वो बहुत ज़्यादा उससे भी परेशान हो सकते हैं, तो उस कंडीशन में आप लोग क्या करते हैं?
देखिए मैम, एक्चुअली जो हार्ट के पेशेंट होते हैं उनको हम लोग एंटीकोगुलेंट ड्रग्स जो फिजिशियन होता है वो चलाता है, तो जिसकी वजह से उनका जो ब्लड होता है वो बहुत ही पतला हो जाता है। तो अगर पायरिया हुआ है और पायरिया वो क्रॉनिक स्टेज पे है, थर्ड स्टेज पे है, हम उसको फ्लैप सर्जरी करते हैं पेशेंट का, तो हमें वहाँ पे उसके एंटीकोगुलेंट ड्रग्स को बंद करना पड़ेगा, जिससे कि सीवियर ब्लीडिंग ना होने पाए। इस वजह से उसकी दवाइयाँ हम 24 घंटे या बहत्तर घंटे के लिए बंद कर देते हैं और आफ्टर सर्जरी फिर हम उसको दवा दे देते हैं कि आप अपनी दवा फिर से रेगुलर कर सकते हैं।
सर, डॉक्टर को किस टाइम पे हमें दिखा लेना चाहिए कि समय रहते अगर हम डॉक्टर को कब दिखाएं तो हम किस तरीके से जज करें कि हम इस टाइम पे हमें डॉक्टर को दिखा ही लेना चाहिए, कोई एंडिंग पॉइंट एक समथिंग कुछ होता है तो वो क्या टाइम पीरियड है?
हाँ, देखिए, डॉक्टर को दिखाने के लिए सबसे बेस्ट टाइम तो ये होता है कि अगर आपको अपने मुंह में दांतों से संबंधित या मसूड़ों से संबंधित कोई समस्या नज़र आ रही है तो हमें डॉक्टर के पास जाना चाहिए। वैसे रूटीन चेकअप में हमें हर तीसरे से चौथे महीने डेंटिस्ट के पास विजिट करके अपने दांतों और मसूड़ों की जांच करा ही लेनी चाहिए। ये होता समस्या है कि अगर आपको मुंह से बदबू आ रही है या आपका प्लाक लगा हुआ है, प्लाक जो है एक ये थिन फिल्म होती है, अमूमन हम लोग उसको ब्रशिंग से भी नहीं छुड़ा पाते हैं, पीला पीला सा होता है, टीनेशियस इनफ्लेक्सिबल स्ट्रक्चर होता है दांतों पे, तो उसके लिए हमें अपना घर में चेक करते रहना चाहिए, खुद भी शीशे के सामने खड़े होके। अगर ऐसा कुछ हमें समस्या लगता है तो हमें ज़रूर डेंटिस्ट पास जाना चाहिए।
और अगर अगर हम लोग टाइमली डेंटिस्ट के पास नहीं जा पाते हैं तो क्या हमें कुछ और दिक्कतों का सामना भी करना पड़ सकता है? कुछ और क्या-क्या प्रॉब्लम उससे हो सकती हैं अगर हमने समय रहते डॉक्टर को नहीं दिखाया तो?
अगर हमें समय रहते हम डेंटिस्ट के पास नहीं जाते हैं तो जाहिर सी बात है कि वो समस्या आपकी दिन प्रतिदिन बढ़ती जाएगी, जिससे कि हमें मसूड़ों से संबंधित, दांतों से संबंधित या म्यूकोसा से संबंधित बीमारियां उत्पन्न होने लगेंगी। क्योंकि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हमारी जो दिन की शुरुआत होती है वो हम अपने मुंह से ही करते हैं, ठीक है। और ब्रशिंग उतना प्रॉपर हर व्यक्ति नहीं कर पाता है क्योंकि कहीं ना कहीं से हम अपने कामों में व्यस्त हैं, ठीक है। तो इस वजह से सुबह हमें कम से कम दो से ढाई मिनट अपने दांतों पे देना चाहिए, उसको प्रॉपर ब्रश करना चाहिए और अपनी समस्याओं को।
जो डॉक्टर ये है कि हर बीमारी का एक स्टेज होता है, एक प्रकार होता है, तो क्या पायरिया के भी कुछ स्टेजेस होते हैं, कुछ टाइप्स होते हैं, वो क्या होते हैं?
पायरिया के लगभग तीन स्टेज होते हैं। इसमें सबसे आपका जो पहला आता है वो अल्सरेटिव जिंजीवाइटिस होता है। ज़रा सा हम जिंजीवाइटिस के बारे में थोड़ा सा बताना चाहेंगे कि जिंजीवाइटिस जो है ये गम इन्फ्लेमेशन होता है। जो हमारे मसूड़े होते हैं, अगर उसमें कोई इन्फ्लेमेशन है, कोई रेडनेस है, कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो उसे हम जिंजीवाइटिस कहते हैं। दूसरा होता है आपका एग्रेसिव जिंजीवाइटिस, जो कि ज़्यादातर बच्चों में देखने को मिलता है या जो यंग वंस हैं उसमें हम लोग इसको देखते हैं। तीसरा होता है एक्यूट नेक्रोटाइजिंग जिंजीवाइटिस, जिसमें कि मसूड़े या जो उसका बोन है, स्ट्रक्चर है, जो हमारे सराउंडिंग टूथ को जकड़े रहता है, उसमें ब्लड की सप्लाई कम हो जाती है। तो इन तीन प्रकार होते हैं इसके आपके पायरिया के, जिसमें कि बोन लॉस जो है कॉमन होता है।
अच्छा डॉक्टर, अगर हम इनके ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो क्या इनका ट्रीटमेंट रहता है, किस तरीके से इनको ट्रीट किया जाता है जिससे ये एकदम सही हो जाएं?
सबसे पहले तो हमको अपनी ओरल हाइजीन मेंटेन करनी चाहिए। जो भी पेशेंट पायरिया का है उसको हमको ये इंस्ट्रक्शन देना है, उसको ये समझाना है कि वो कम से कम दो बार तो ब्रशिंग ज़रूर करे। एक मॉर्निंग ब्रशिंग, एक सोने से पहले ब्रश करना बहुत ही ज़रूरी है अगर हमको अपने दांतों को सुरक्षित रखना है तो। दूसरा है कि जब आपको पायरिया लग चुका है, हम अपने डेंटिस्ट के पास जाते हैं तो डेंटिस्ट आपका जो है वो स्केलिंग करता है, रूट प्लानिंग करता है, दांतों के ऊपर से जो भी कैलकुलस या प्लाक लगा हुआ है उसको वो साफ़ करता है, उसको निकालता है। और सब जिंजाइवल, मसूड़ों के नीचे की भी जो समस्याएं हैं, जहाँ पे हमारा प्लाक लगा हुआ है, जहाँ पे पायरिया का लक्षण है, उसको वो अपना स्केलर से साफ़ करके आपके दांतों को वो सही करता है। एडवांस स्टेज में आपको फ्लैप सर्जरी करानी पड़ती है, जहाँ के पे दांत आपके लूज़ हो रहे हैं, जहाँ पे बोन डिस्ट्रक्शन हो चुका है, वहाँ पे हम बोन ग्राफ्टिंग और फ्लैप सर्जरी करते हैं दांतों को मजबूत करने के लिए।
डॉक्टर, आपने अभी ट्रीटमेंट की बात की, आप ट्रीटमेंट के बारे में बताए थे कि किस कौन-कौन से ट्रीटमेंट होते हैं, किस तरीके से हम उन पायरिया वाले दांतों को ट्रीट करते हैं। लेकिन अगर हम उनकी मेडिसिन की बात करते हैं तो मेडिसिन में कौन सी दवा बेहतर रहती है? क्योंकि कभी-कभी ये होता है कि बहुत ज़्यादा इनिशियल स्टेज पे है जिसमें हम मेडिसिन के थ्रू उस पर कंट्रोलिंग कर सकते हैं, तो उन मेडिसिन के बारे में बताइए कि कौन सी मेडिसिन से हम समय रहते, मतलब कुछ टाइम पीरियड के लिए, मतलब इनिशियल पे ही हम उसको स्टॉप कर सकते हैं, किन दवाइयों से?
देखिए, पायरिया का तो ऐसा अगर आपको पायरिया लग चुका है तो तभी हमें मेडिसिन लेनी चाहिए, वरना जो सबसे अच्छा उपाय ये है कि आप टू टाइम ब्रशिंग करिए और माउथ वॉशेस कुछ आते हैं, उन माउथ वॉश का हम प्रयोग करके अपने इन पायरिया को दूर कर सकते हैं।
तो डॉक्टर, आप जैसे बार बार एक एक और चीज़, आप जब से मैं आपसे ट्रीटमेंट के बारे में पूछ रही हूँ, आप बार बार एक और चीज़ बोल रहे हैं ब्रशिंग करने के लिए। ये भी कहा जाता है कि ब्रशिंग की एक पर्टिकुलर एक टेक्निक होती है, अगर हम सही से ब्रशिंग नहीं करते हैं, बहुत हार्शली करते हैं, तो उसके कुछ मूवमेंट होते हैं ब्रशेस के करने के लिए, वो क्या सही मूवमेंट है, किस तरीके से सही तरीके से ब्रशिंग की जा सकती है?
जी, बहुत ही बढ़िया प्रश्न किया है आपने कि ब्रशिंग टेक्निक्स होती हैं, क्योंकि ज़्यादातर लोग करते क्या हैं कि ब्रश उठाया, पेस्ट लगाया और बस सामने से घुमा के उसको क्लीन कर लिया। हमें एग्जैक्टली ब्रश के लिए दो से ढाई मिनट तो देना ही पड़ता है, बहुत ज़्यादा हमें टाइम नहीं देना है कि पता चला कि हमारे दांत की इनेमल ही करते करते वो उड़ जाए। तो कुछ ब्रशिंग टेक्निक्स हैं जिसकी वजह से हम अपने दांत और मसूड़ों को स्वस्थ रख सकते हैं। उसमें से टू एंड फ्रो मूवमेंट होता है, हम ब्रश को ब्रिसल को आगे रखते हैं, उसका कुछ पोर्शन दांतों पे होता है, कुछ पोर्शन मसूड़ों पे होता है, और जिससे हम जेंटली मसाज करते हैं, टू एंड फ्रो मूवमेंट करके हम अपने दांतों की सफाई कर सकते हैं। इसी तरह दो तीन और टेक्निक्स हैं जो एडवांस टेक्निक्स हैं, जिसमें कि हमारे इलेक्ट्रिक ब्रशेस वगैरह आते हैं, जो कि बहुत अच्छे से हमारे दांतों और मसूड़ों की सफाई कर सकता है।
जी, बाकी डॉक्टर अभी मेडिसिन पे भी आप बता रहे थे, तो उस मेडिसिन पे अगर हम कंपेयर करना चाहें, जैसे होम्योपैथिक हो गया, एलोपैथिक हो गया या आयुर्वेदा हो गया, तो इसमें से क्या बेहतर रहता है इस पायरिया के लिए?
देखिए, ये तो पेशेंट के ऊपर है कि वो यूज़ क्या करना चाहता है, उसे किसी ड्रग से एलर्जी तो नहीं है या कोई ड्रग उसको नुकसान तो नहीं कर रहा है। हमारे होम्योपैथिक में भी कुछ मेडिसिन्स आती हैं, जैसे कैलेंडुला मदर टिंचर है, जिससे कि हम अपना एज ए माउथ वॉश उसको यूज़ कर सकते हैं। सिंपली उसको पानी में मिक्स करना है और मुंह में कुछ देर तक रोकना है, फिर उसको स्पिट कर देना है, थूक देना है। इसी तरह हमारे मर्क सॉल्व आती है, क्रियोजोट मेडिसिन है होम्योपैथिक में, जो कि हम सेवन कर सकते हैं, उसको ले सकते हैं और पायरिया से निजात पा सकते हैं।
तो डॉक्टर, ये आप पर्सन टू पर्सन डिसाइड करते होंगे कि किसको हम एलोपैथिक दे सकते हैं, किसको होम्योपैथिक दे सकते हैं, तो ये पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है।
पर्सन टू पर्सन बोल सकते हैं, लेकिन जो मेन ट्रीटमेंट इसका होता है कि स्केलिंग एंड रूट प्लानिंग, क्योंकि मेडिसिन हमारा सिम्टोमेटिक हमें रिलीव कर सकती हैं। जब तक हम बैक्टीरियल कॉलोनी को, जो हमारा बैक्टीरिया है जो मसूड़े पे लगा हुआ है, उसको नहीं रिमूव करेंगे, नहीं हटाएंगे अपने डेंटिस्ट के पास जाके, तब तक हमारा पायरिया पूर्ण रूप से सही नहीं हो सकता है। तो उसके लिए हमें अपने डेंटिस्ट के पास जाना है, विजिट करना है, उसको अपनी समस्या बतानी है और हमें प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना है।
सर, इस बीमारी के लिए क्या कभी ऑपरेशन की भी नौबत आ सकती है? क्या ऐसा हो सकता है कि दवाई के थ्रू अगर ट्रीटमेंट नहीं हो पा रहा है या आपने जो भी प्रिकॉशन बताए हैं उससे अगर हम सही नहीं कर पा रहे हैं, तो क्या कभी ऐसा रहा है कि इसमें भी ऑपरेशन करना पड़ सकता है?
जी बिल्कुल मैडम, ऑपरेशन करना पड़ ही सकता है, क्योंकि जो हमारा बैक्टीरिया होता है, पायरिया एल्वियोलरिस होता है, वो जाके बोन को डिस्टर्ब करता है, जिससे हमारी हड्डियाँ कमज़ोर होती हैं। वो जो जॉ बोन होती है वहाँ से उसका रिसेशन या डिस्ट्रक्शन चालू हो जाता है, जिसकी वजह से दांत लूज़ हो जाते हैं। तो हमें बाद में फ्लैप सर्जरी करानी ही पड़ती है, जिंजिवेक्टॉमी होता है, जिंजोप्लास्टी होता है, ये सब हमें करना पड़ता है, जिससे कि आपके दांत और मसूड़े दोनों स्वस्थ रहें।
तो डॉक्टर, ये है कि आपने जो अभी ट्रीटमेंट बताया, जो भी मेडिकेशन बताया, उसके चलते उस वो करने के बाद पायरिया जड़ से एकदम सही हो जाता है और उस पेशेंट को दोबारा से पायरिया नहीं हो सकता।
हाँ, बहुत अच्छा ही प्रश्न किया आपने। ऐसा नहीं है कि एक बार पायरिया हमारा सही हो गया है तो वो दोबारा ना हो, क्योंकि पायरिया वो डिपेंड करता है कि हमारी ओरल हाइजीन, हमारा जो रोज़मर्रा का मसूड़ों और दांतों की सफाई वो हम किस प्रकार से कर रहे हैं, उसको हम कितना साफ कर रहे हैं, अपनी ओरल हाइजीन कितनी मेंटेन कर रहे हैं, उस पर डिपेंड करता है। पता चला आपको पायरिया हुआ है और हमने ट्रीटमेंट ले लिया, पायरिया हमारा ठीक हो गया, लेकिन अगर हम दोबारा अपनी ओरल हाइजीन मेंटेन नहीं रखते हैं, प्रॉपर ब्रशिंग नहीं करते हैं, स्टिकी फूड्स खा ही रहे हैं, रात में खाना खा के सो गए, रात में ब्रशिंग नहीं किया, तो वो फिर से हमारा प्लाक कैलकुलस डिपोजिशन होने लगता है, वो बैक्टीरिया फिर से अटैक करेगा, एसिड प्रोड्यूस करेगा और फिर से पायरिया की समस्या उत्पन्न हो जाएगी।
सर, पायरिया के लिए कुछ घरेलू नुस्खे भी अपनाए जाते हैं, जैसे बड़े बुजुर्ग लोग अधिकतर होता है क्योंकि वो दवाई से परहेज करते हैं कि हर चीज़ के लिए दवाई नहीं लेते हैं, तो पायरिया के लिए कुछ घरेलू नुस्खे भी होते हैं, उसके बारे में कुछ जानकारी दीजिए कि किस तरीके से, क्योंकि ये है कि जब अगर इनिशियल लेवल पर है तो हम मेडिसिन ना लें और इस तरीके से कोई प्रॉब्लम ना हो, तो कुछ घरेलू नुस्खे आप बताइए कि क्या हो सकता है कि जिसकी वजह से हम थोड़ा सा कुछ अपने को, अपने जो ये है पायरिया को, उसको थोड़ा सा मैनेज कर सकें।
हाँ जी मैम, कुछ घरेलू नुस्खे हैं जो हम अपने घर में इनिशियल स्टेज पे कर सकते हैं, उसको यूज कर सकते हैं, जिसमें कि पहला है कि अगर हम घी ले लें, गाय का घी है, उसमें थोड़ा सा कपूर को क्रश करके पीस के मिला के उससे हम मसूड़ों की मसाज करें तो हम पायरिया से निजात पा सकते हैं। दूसरा है सरसों का तेल, हल्दी और थोड़ा सा नमक, दो चुटकी, उसको मिक्स करके अगर हम मसूड़ों और दांतों पे उसको एज ए ब्रश की तरह, पेस्ट की तरह यूज़ करें तो उससे हम निजात पा सकते हैं। और सबसे अच्छी चीज़ है कि अगर हम गुनगुने पानी में नमक डाल के उसकी कुल्ली करें तो उससे बेहतर कोई चीज़ नहीं, जिससे हमारे दांत और मसूड़े दोनों बहुत ही स्वस्थ रहते हैं।
तो सर हम हम जैसे अभी घरेलू नुस्खों पे बात कर रहे थे, आपने कई सारे हमें दो तीन घरेलू नुस्खे भी बताए हैं कि इन नुस्खे से हम उसको थोड़ा सा उसको कंट्रोल कर सकते हैं, लेकिन अगर हम उस पर बात करें तो कितने प्रतिशत ये जो घरेलू नुस्खे हैं वो सक्सेस रहते हैं कि ऐसा ना हो कि कोई घरेलू नुस्खा अगर आपने हमें बताया है तो बहुत ज़्यादा मतलब एकदम काफ़ी स्टेज पे पहुंच चुका है, एंड स्टेज पे है, उसके बाद भी वो सोच रहा है कि नहीं डॉक्टर साहब ने हमें ये नुस्खा बताया है तो हम इसी नुस्खे से चलते रहेंगे और सही हो जाएगा। इज़ it possible कि इन नुस्खों से हम परमानेंटली हम निजात पा सकते हैं पायरिया से?
आ, बहुत ही अच्छा प्रश्न किया है मैडम आपने। परमानेंटली तो हम निजात नहीं पा सकते हैं घरेलू नुस्खे से, उसके लिए हमें डेंटिस्ट के पास जाना ही पड़ेगा और उसको अपनी समस्या बता के और प्रॉपर ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा। घरेलू नुस्खे जो होते हैं वो हमारे इनिशियल स्टेज पे पाँच से दस परसेंट थोड़ा बहुत ही काम कारगर साबित हो सकते हैं, जिसमें कि जो बेस्ट तरीका हमने बताया था आपको कि गुनगुने पानी और नमक की कुल्ली, ये तो बहुत ही अच्छा है क्योंकि हम लोग भी रिकमेंड करते हैं इसको आफ्टर स्केलिंग या रूट प्लानिंग या जब दांतों की सफाई हम पेशेंट की कर देते हैं तो उसको बोलते ही हैं कि कम से कम दिन में आप दो से तीन बार गुनगुने पानी और नमक का कुल्ली ज़रूर करें, गार्गल ज़रूर करें। तो कुल मिला के घरेलू नुस्खे हमारा जो है वो पाँच से दस प्रतिशत ही मरीज़ को ठीक कर पाता है, नहीं तो आपको डेंटिस्ट के पास जाना है और उससे ही हमें अपना इलाज कराना चाहिए।
अच्छा डॉक्टर, बाकी है कि जो लोग एक अलग एक किसी बड़ी बीमारी से ग्रसित हैं, जैसे अभी पहले भी मैंने आपसे एक बात पूछी थी कि टेस्ट के लिए एक प्रिकॉशन आपने बताया था कि उनके लिए एक टेस्ट प्रिकॉशंस होता है, वैसे ही हम जब ट्रीटमेंट की ही बात कर रहे हैं तो जो बड़ी बीमारी से ग्रसित हैं, डायबिटीज़, हार्ट पेशेंट और किडनी पेशेंट और भी तमाम बीमारियां होती हैं, क्या उनके उपचार की टेक्निक कुछ अलग होती है या सेम प्रोसीजर ही रहता है?
डायबिटीज़, हार्ट पेशेंट या किडनी पेशेंट, पहले तो मैं ये बता दूं कि जो पायरिया का पेशेंट होता है उसको भी हार्ट की प्रॉब्लम आ सकती है, उसको किडनी की भी प्रॉब्लम हो सकती है और शुगर की भी समस्याएं हो सकती हैं। अगर बात हम करें ट्रीटमेंट का कि जो हार्ट का पेशेंट है या किडनी का पेशेंट है या डायबिटिक का पेशेंट है, उनको हम ट्रीटमेंट देने जा रहे हैं तो हमें क्या-क्या प्रिकॉशंस लेनी चाहिए, तो इसके बारे में मैं थोड़ा सा ब्रीफ कर दूं कि अगर हमारा हार्ट का पेशेंट है और हम सर्जरी के लिए जा रहे हैं, फ्लैप सर्जरी के लिए जा रहे हैं, तो हमने जैसा कि पहले बताया था कि कुछ उसकी मेडिसिन्स ऐसी होती हैं कि जो हमारे ब्लड को पतला करती हैं, जो एंटीकोगुलेंट्स होते हैं, तो हमें अपने डेंटिस्ट को बताना चाहिए कि हम इस प्रकार की मेडिसिन ले रहे हैं, उसको अपना प्रिस्क्रिप्शन दिखाना चाहिए। उसके आधार पे ही डेंटिस्ट आपका डिसाइड करता है कि इन दवाइयों को बंद करना है या नहीं करना है। रही बात शुगर की, तो शुगर या डायबिटीज़ में होता क्या है कि थोड़ा सा हमारा सलाइवरी फ्लो जो है वो रिड्यूस कर जाता है, जिसकी वजह से जो शुगर के पेशेंट होते हैं उनमें दांतों की समस्या बहुत ही कॉमन होती है, जिसमें कि पायरिया एक कॉमन कॉज है। किडनी पेशेंट्स हमारे इम्यून सिस्टम जिनका वीक होता है उनको किडनी की बीमारियां होती हैं, तो इम्यून सिस्टम वीक होने से भी हमारे पायरिया वाले लक्षण उत्पन्न हो जाते हैं और ये समस्याएं पैदा होती हैं। तो अपने डेंटिस्ट को हमें बताना चाहिए कि अगर हमें कोई समस्या है हमारे हेल्थ से रिलेटेड, हार्ट की, किडनी की या शुगर की, तो हमें ज़रूर इन्फॉर्म करके अपना प्रॉपर तरह से इलाज करवाना चाहिए।
डॉक्टर, अभी हमने आपसे कई स्टेजेस के बारे में पूछा था कि पायरिया की भी स्टेजेस होती हैं, आपने स्टेजेस के बारे में डिफाइन किया था। तो स्टेजेस आपने दो या तीन स्टेजेस बताई थी। अगर हम एकदम लास्ट स्टेज पे हैं तो क्या पेशेंट की जान जाने का खतरा भी रहता है पायरिया के थ्रू? ऐसा हो सकता है कि किसी को पेशेंट पायरिया है और वो एकदम लास्ट स्टेज पे है और बहुत ज़्यादा पायरिया उसका बढ़ गया है, तो क्या पेशेंट की उससे जान भी जा सकती है?
देखिए, पायरिया जो है ये एक बैक्टीरियल डिजीज़ है। तो अगर हमारे मुंह में पायरिया है और हम बहुत ही सीवियर कंडीशन में है, लास्ट स्टेज में जैसा कि आपने बताया, तो इसका मतलब है कि वहाँ हमारे मुंह में बहुत ही ज़्यादा सड़न है, इन्फेक्शन है या पस डिस्चार्ज हो रहा है, जिसकी वजह से हमारे जो लिगामेंट्स हैं वो बहुत ही लूज़ हो गए हैं। तो जाहिर सी बात है अगर हम लोग कुछ भी खाएंगे पिएंगे या वो पेशेंट कुछ भी खाता है, पायरिया वाला पेशेंट, तो बैक्टीरियल कॉलोनी भी साथ में हमारे पेट में जाती है और पेट से होते हुए वो ब्लड स्ट्रीम में चली जाती है। तो कभी-कभी उसकी वजह से सीवियर कंडीशन डेवलप हो सकता है और मे बी लाइफ थ्रेटनिंग हो सकता है।
उसके चांसेस ऑलमोस्ट मतलब बहुत ही हाँ, कुछ मिनिमम परसेंटेज होता है कि बहुत ही रेयर केस में ऐसा होता है कि ऐसा हो सकता
हाँ बिल्कुल जी, रेयर केस में होता है। कुछ स्टडीज़ आई हैं जिसमें कि अभी और रिसर्च चल भी रहे हैं कि अब होता क्या है कि हम <clears throat> ये जानना चाहते हैं कि पायरिया, जैसे आपने कहा कि लास्ट स्टेज में है और वो लाइफ थ्रेटनिंग हो सकता है, तो कुछ रिसर्च चल रहे हैं, स्टडीज़ हैं, लेकिन हाँ बैक्टीरियल कॉलोनी होती है जो कि हमें जो है एनाफाइलेक्टिक शॉक वगैरह क्रिएट कर सकती है, पेशेंट को प्रॉब्लम आ सकती है। क्योंकि ये पायरिया कंटेजियस भी होता है कि जैसे छोटा बच्चा है, घर में बूढ़े बुजुर्ग हैं, उनके मुंह में पायरिया लगा हुआ है और बच्चे को वो छू रहे हैं, किस कर रहे हैं, तो जिसकी वजह से ये डिजीज़ ट्रांसफ़र हो जाती है।
अच्छा, मतलब ये ऐसा भी है कि जिसको अगर पायरिया है और अगर इस तरीके का ये आप जो सिम्टम बता रहे हैं कि अगर उसने अपने बेबी को किस कर दिया तो उसको भी प्रॉब्लम हो सकता है पायरिया का, ट्रांसफरेबल है ये।
जी बिल्कुल मैम, हाँ ट्रांसफरेबल है, क्योंकि जो कैरीज लगा हुआ है, जैसे कुछ बीमारियां ऐसी हैं मुंह में, हम कहते हैं कि ये जेनेटिक होती है, तो वो जेनेटिक कैसे होती है कि अगर हमारे घर में हमारे माता पिता को या किसी को कोई समस्या है और घर में छोटे बच्चे हैं या उनका खुद का अपना बेटा हुआ है, बेटी हुआ है, वो उसको प्यार कर रहे हैं, किस कर रहे हैं, तो जिसकी वजह से वो बैक्टीरिया सलाइवा के थ्रू ट्रांसफ़र हो सकता है। या हमने अपना फूड शेयर कर लिया, हम कुछ खा पी रहे हैं, उसको हमने शेयर कर लिया, उसको बाइट किया और दूसरे को दे दिया घर में ही, तो वो पता चला बैक्टीरिया जो है सलाइवा के थ्रू उसको ट्रांसफ़र हो गया, तो उसको भी ये समस्या उत्पन्न हो सकती है।
डॉक्टर, वैसे आपने तो अभी हमें खान पान में बताया कि कुछ चीज़ों का प्रिकॉशन रखना चाहिए, अगर हम बहुत स्टिकी फूड वगैरह समथिंग खा के खाते हैं तो जिससे पायरिया जैसी बीमारी हो जाती है। लेकिन पायरिया के दौरान जो लोग पायरिया से सफ़र कर रहे हैं उनको क्या कुछ विशेष प्रकार के खान पान पे ध्यान देना चाहिए और किन चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए, मतलब क्या चीज़ खाएं और क्या चीज़ ना खाएं, वो बताइए हमें।
पायरिया के रोगी को खाने का विशेष ध्यान रखना चाहिए। हमें अपने डाइट में फाइब्रस डाइट, जो रेशे वाले फ्रूट्स हैं या जो रेशे वाले हमारे भोजन हैं, उसका इस्तेमाल करना चाहिए, जिससे कि हमारा जो लार बनता है मुंह में, जो सलाइवा बन रहा है, उसका फ्लो अच्छा होना चाहिए। क्योंकि जब पायरिया लग जाता है दांतों और मसूड़ों में, तो हमारा सलाइवरी फ्लो जो होता है, सलाइवा का फ्लो, वो बहुत ही कम हो जाता है, जिसकी वजह से वहाँ बैक्टीरियल एक्यूमुलेशन या प्लाक की जमने की संभावना ज़्यादा होती है। तो हमें अपने खाने में विटामिन सी, विटामिन डी, इन सब चीज़ों को ऐड करना चाहिए। विटामिन बी हो गया, इसको हम अगर अपने खाने में ऐड करते हैं, मिनरल्स है, तो बहुत ही अच्छा है, जिससे हमारे मसूड़े स्वस्थ रहेंगे और हम पायरिया से निजात पा सकते हैं।
अच्छा डॉक्टर, ये है कि कई बार जैसे एक सेंसिटिविटी होती है दांतों में कि ठंडा लग रहा है, खट्टा लग रहा है, कुछ ऐसा चीज़ है, तो वो भी क्या सिम्टम पायरिया का ही है?
जी, आ, बहुत ही अच्छा प्रश्न किया आपने। सेंसिटिविटी के अलग अलग कारण है, लेकिन हाँ, अगर हमें पायरिया लगा है, हमारा जिंजाइवल रिसीशन होता है, कहने का मतलब ये है कि जो हमारी गम लाइन है, जहाँ पे हमारा मसूड़ा हमारे दांत से चिपका हुआ होता है, वो भी रिसीड करता है, वो नीचे जाता है, जिससे हमारे रूट पोर्शन जो होता है वो एक्सपोज हो जाता है, वो दिखने लगता है। तो एक कारण वो भी हो सकता है जिसकी वजह से हमें सेंसिटिविटी की समस्या हो सकती है। दूसरा है कि हमारे मुंह में अगर कैरीज लगा है, कीड़ा लगा है, साधारण भाषा में हम कहें तो उस वजह से भी हमें सेंसिटिविटी की समस्या आ सकती है, हमें ठंडा गर्म लगना महसूस हो जाता है।
अच्छा डॉक्टर, ये है कि दांतों को क्लीन करने के लिए सबसे अहम रोल होता है टूथपेस्ट का। टूथपेस्ट आज की डेट में मार्केट में तमाम टूथपेस्ट आ चुके हैं, आयुर्वेदा से रिलेटेड भी हैं, केमिकल्स भी हैं, बहुत कुछ है। तो कौन सा टूथपेस्ट ऐसा होता है जो बेहतर रहे, जो सभी को करे, मतलब वो जो बेहतर रहे, तो कौन सा टूथपेस्ट होता है जिसे हमें लेना चाहिए, जिससे हमें ब्रशिंग करना चाहिए, टूथपेस्ट करना चाहिए?
जी, पेस्ट तो बहुत है मार्केट में, हर्बल कुछ पेस्ट हैं जिन्हें हमें इस्तेमाल करना चाहिए। कुछ पेस्ट आयुर्वेद पेस्ट आते हैं, फ्लोराइड रिच पेस्ट है, तो फ्लोराइड रिच पेस्ट जो होता है वो अच्छा होता है दांतों और मसूड़ों के लिए। तो अगर जो पायरिया के रोगी हैं, जिनको पायरिया की समस्या है, तो उन्हें फ्लोराइड रिच पेस्ट ही देना उचित रहता है।
अच्छा डॉक्टर, ये है कि पायरिया का जो ट्रीटमेंट अभी तक चला आ रहा है, पायरिया का ट्रीटमेंट कितने वक्त तक चलता है, कितने समय में वो ट्रीटमेंट कंप्लीट हो जाता है और सही हो जाता है?
अगर पायरिया हमारी इनिशियल स्टेज में है, जिसको जो कि साधारण प्लाक या कैलकुलस लगा हुआ है, तो हम अपने डेंटिस्ट के पास जाते हैं, तो वो एक विजिट या दो विजिट में दांतों की सफाई करके उस समस्या से मरीज निजात पा सकता है। अगर एडवांस स्टेज है जिसमें कि हमारा लूजनिंग ऑफ टूथ, दांत हिल रहा है और बोन का डिस्ट्रक्शन हुआ है, तो फिर हमें फ्लैप सर्जरी करानी पड़ती है और कुछ बोन ग्राफ्टिंग डालना पड़ता है, बोन के ग्राफ्ट्स आते हैं और हम उस सर्जरी के द्वारा दांतों को अपने मजबूत कर सकते हैं।
और डॉक्टर, अगर हम इस पे एक्सपेंस की बात करते हैं, खर्च की बात करते हैं, तो अमूमन कितना खर्च आ जाता है इसके ट्रीटमेंट में?
आमूमन अगर हम स्केलिंग या रूट प्लानिंग की बात करते हैं कि जो कि इनिशियल पायरिया के लिए हम बोल रहे हैं कि दांतों की सफाई, तो वो लगभग डेढ़ से दो हज़ार अलग अलग है अपना डेंटिस्ट का भी कुछ वो, तो लगभग ये डेढ़ दो हज़ार रुपये में इन समस्या से निजात पा सकते हैं। और कुछ मेडिसिन्स हैं जो आपको वो देता है, माउथ वॉशेज़ हैं, मल्टीविटामिन्स हैं, एंटीबायोटिक्स हैं, वो सब चलाता है, तो हम बाद में ये अपने समस्या से निजात पा सकते हैं। फ्लैप सर्जरी में थोड़ा एक्सपेंसिव होता है, तो उसके लिए हमें प्रॉपर एक्सरे वगैरह करा के, ओपीजी वगैरह करा के अपने डेंटल सर्जन से कंसल्ट करना चाहिए, तो उसमें भी हमारा एक्सपेंस बीस से पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार इस टाइप से खर्चे आते हैं उसमें।
स्केलिंग में कभी-कभी डॉक्टर्स ऐसा होता है कि एक साथ पूरे मुंह की स्केलिंग क्या नहीं हो सकती है? या मतलब ऐसा होता है कि आज आ, मतलब एक साइड की करे, फिर दो की आज करते हैं, फिर दो की कल करते हैं, दो की बाद में करते हैं, तो क्या इतना टाइम पीरियड लगता है? क्या हम एक साथ पूरे मुंह की स्केलिंग नहीं हो सकती है?
हाँ बिल्कुल, एक साथ स्केलिंग हो सकती है। एक्चुअली में स्केलिंग हमें एक या दो विजिट में ही करनी चाहिए, सिंगल विजिट में भी स्केलिंग होता है। स्केलिंग जो है वो नॉर्मली हम बोल दें तो वो दांतों की सफाई होती है, प्लस मसूड़ों की सफाई होती है। जो सब जिंजाइवल दांत और मसूड़ों के बीच में जो गैप होता है, हमें वहाँ पे भी देखना होता है कि वहाँ पे भी हमारा कोई प्लाक या कैलकुलस या कोई कलेक्शन, कोई पॉकेट तो नहीं है जिसको हम साफ करते हैं। तो स्केलिंग अगर पायरिया का पेशेंट है तो दो से तीन विजिट में ही स्केलिंग करानी चाहिए। सिंगल विजिट में उतना अच्छा रिस्पांस नहीं आ सकता है या कुछ चीज़ें हैं वो छूट सकती हैं जिसकी वजह से मरीज़ को दोबारा ये समस्या उत्पन्न हो सकती है। तो मेरे हिसाब से तो दो तीन विजिट में ही स्केलिंग या दांतों की सफाई करानी चाहिए, जिससे कि हम अच्छा रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं।
सर, आखिर में हम चाहेंगे आप हमारे prime TV के व्यूअर्स को एक मैसेज दें।
हाँ, सर्वप्रथम तो मैं prime TV का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने आज हमें ये मौका दिया है और हमें पायरिया के ऊपर बोलने के लिए बुलाया है यहाँ पे, क्योंकि हमारे यहाँ डेंटिस्ट्री में कुछ ऑडियो विजुअल एड्स भी होते हैं जिसके थ्रू हम पेशेंट्स को या लोगों को अवेयर कर सकते हैं अपने दांतों के प्रति, अपने मसूड़ों के प्रति, अपने ओरल हाइजीन के प्रति। तो बहुत बहुत शुक्रिया prime TV. और मैं पायरिया के लिए बताना चाहूँगा कि सभी से ये मेरा निवेदन है कि कम से कम दो बार अपने दांतों का ब्रश ज़रूर ही करें रात में सोने से पहले, और अपने डेंटिस्ट से प्रॉपर चेकअप कराएं हर तीसरे महीने जाके। दूसरी चीज़ कि अगर आपके ब्रश के ब्रिसल्स बहुत हार्ड हैं तो कृपया उन्हें सॉफ्ट, सुपर सॉफ्ट ब्रिसल वाला ही ब्रश यूज़ करिए, जिससे कि आपके दांतों में या मसूड़ों में समस्या उत्पन्न न हो पाए। क्योंकि हार्ड ब्रशिंग से हमारे दांत का इनेमल वो कहीं ना कहीं से घिस जाता है या मसूड़े भी रिसीड कर जाते हैं, तो जिसकी वजह से भी हमें ये समस्या उत्पन्न हो सकती है। तो धन्यवाद prime TV, बहुत बहुत शुक्रिया।
सर बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ इस खबर। आज के prime TV के शो Health Mantra में हमने बात की डॉक्टर वीरेंद्र कुमार जैसल से, जो कि एक डेंटिस्ट है, जिन्होंने हमें पायरिया से संबंधित काफी अच्छी जानकारी दी है, जिससे हम समय रहते बीमारी का पता लगा सकते हैं और उस पर इलाज करके निजात पा सकते हैं। उम्मीद है आपको ये जानकारी काफी पसंद आई होगी। अगले एपिसोड में हम फिर हाजिर होंगे एक नए डॉक्टर के साथ में एक नए टॉपिक पे। तब तक आप देखते रहिए prime TV. नमस्कार।